नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। और इस वीडियो में आपको एनएचपीसी में कुछ रिक्रूटमेंट आया है 2022 में, तो उसी के बारे में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा एनएचपीसी, देखिए ये हमारा एनएचपीसी का ऑफिशियल वेबसाइट है और इसमें देखिए यहाँ पे करियर वेबसाइट में देखिए हमारा कुछ नोटिफिकेशन आया है। देखिए तो देखिए हमारा पहला नोटिफिकेशन है for the for apprenticeship training of session 2022 to 23 under the apprenticeship act 2091। देखिए और उसके बाद सेकंड है हमारा ये रिक्रूटमेंट है, परमानेंट है ये जॉब है, जूनियर इंजीनियर। देखिए for the post of junior engineer है, सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल। अगर आप या ये तीनों ब्रांच से अगर आप ने डिप्लोमा किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल है, तो आप इस अप्लाई कर सकते हैं। और थर्ड फोर्थ थर्ड में हमारा नोटिफिकेशन फॉर ये ट्रेड अप्रेंटिसशिप है नाइनटीन सिक्सटी वन, वही है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है। और ये फोर्थ भी हमारा अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है। तो देखिए पहले हम सेकंड वाला सेकंड वाले के बारे में बात करते हैं। तो जूनियर इंजीनियर के लिए तो देखिए यहाँ पे हमारा, यहाँ पे हम अब क्लिक करने के बाद ये हमारा ओपन हो चुका है। और इसमें देखिए NHPC recruitment limited recruitment for the post of junior engineer civil, electrical, mechanical. अगर आप इस तीनों ब्रांच से अगर आपने डिप्लोमा किया है थ्री इयर्स का तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है। तो देखिए हमारा पहला है जूनियर इंजीनियर सिविल। अगर आप जूनियर डिप्लोमा सिविल से किए हो तो इससे अप्लाई कर सकते हो। फुल टाइम रेगुलर, यहाँ पे देखिए full time regular diploma in civil engineering from government recognise, कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से अगर आप किए हो विथ मिनिमम सिक्सटी परसेंट, आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। Equivalent grade higher technical qualification like BE और BTech without essential qualification that is full time regular diploma is not eligible और अलाउ। तो देखिए यहाँ पे बीटेक वाले लोग के लिए बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था यहाँ पे। तो अगर आपने बीटेक किया हुआ है, अगर आपने डिप्लोमा के बाद बीटेक किया है तब आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, तब आप एलिजिबल है। अगर आपने डायरेक्ट बीटेक किया है तो इस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल नहीं है। टोटल वैकेंसीज है, टोटल है देखिए सिक्सटी एट वैकेंसीज है। एज थर्टी ईयर होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एसटी के लिए ग्यारह है, एसटी के लिए फोर है, ओबीसी के लिए नाइनटीन और अनरिजर्व जनरल के लिए ट्वेंटी एट है। उसी तरह सेकंड है हमारा जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए ट्वेंटी नाइन थाउजेंड से one lakh nineteen thousand five hundred तक हम लोगों का यहाँ पे सैलरी रहेगा। तो, तो उसी तरह अगर आप इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा किए हुए थ्री इयर्स का तो आप इसके लिए एलिजिबल है। सेम क्राइटेरिया सिक्सटी परसेंट होना चाहिए आपको। उसके बाद आपको डिप्लोमा होना चाहिए। अगर आप बीटेक भी किए, बीटेक किए हो कोई बात नहीं है, लेकिन डिप्लोमा होना चाहिए। और यहाँ टोटल वैकेंसी है थर्टी फोर, सिविल के लिए सिक्सटी एट और इलेक्ट्रिकल के लिए थर्टी फोर है। उसके बाद आपको यहाँ पे मैकेनिकल है, मैकेनिकल के लिए भी, मैकेनिकल में आपको सिक्सटी परसेंट चाहिए। यहाँ पे टोटल सिक्सटी परसेंट आपको चाहिए, वैसे ही सिर्फ डिप्लोमा होना चाहिए। थर्टी वन पोस्ट है टोटल। और उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फोर पी डब्ल्यू डी के लिए रिजर्व है। उसके बाद कंपेंसेशन दिया है, how to apply, apply कैसे कैसे विजिट करना है आपको, ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट दिया है, उसी के से जाकर आप कर सकते हो। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैट्रिकुलेशन का आपका डेट ऑफ बर्थ का एज प्रूफ सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट आपको अगर है तो मेंशन कर दीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे टेस्ट सेंटर, तो यहाँ पे सीबीटी टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। और ये टेस्ट देखिए कौन कौन से सेंटर में होगा, twenty two cities mention in application form. देखिए अगर आप यहाँ पे देखिए टेस्ट सेंटर अहमदाबाद, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, गंगटोक, गुवाहाटी, हैदराबाद। और आप इसमें से जो सेंटर दिए इसमें से कोई भी सेंटर आप सेलेक्ट करके वहाँ आप एग्ज़ाम दे सकते हो। एग्ज़ाम देखिए यहाँ पे हम लोगों को टोटल 200 क्वेश्चंस होंगे। टू हंड्रेड क्वेश्चंस में पार्ट वन में आपको वन फोर्टी एम सी क्यू question आपके ब्रांच से होंगे। सेकेंड थर्टी क्वेश्चंस आपके जनरल जनरल नॉलेज के होंगे और थर्टी क्वेश्चन रीजनिंग का होगा। देखिए नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे है, for every correct one one marks आपको अलाउ होगा, फॉर एवरी रॉन्ग आंसर आपको two point point two five marks will be deducted, one fourth आपका मार्क्स जो है वो डिडक्ट हो जाएगा। Reservation reservation for S T और ओ बी सी के लिए है आपका फोर्टी परसेंट और अबव होने से भी हो जाएगा अगर आप ये no registration fees will be charges for S C S T और पी डब्ल्यू एक्स सर्विस। तो यही रहा, अगर आप एस सी एस सी हो तो आपको कोई चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। जनरल इन्फॉर्मेशन कुछ है, इंस्ट्रक्शंस है, आप इसको केयरफुली पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ पे only Indian national are eligible, वो तो होगा ही। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे before applying the candidate should be eligible full, उसका जो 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 उसके क्राइटेरिया उसको आपको एलिजिबिलिटी हो फुल करना होगा क्राइटेरिया को, तभी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। उसके बाद देखिए यहाँ पे कैंडिडेट है बीटेक बीटेक जो मैंने पहले कहा था, अगर आपने डिप्लोमा किया है तभी अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज आप नहीं कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही काफ़ी लंबा रहा, इसलिए मैं इसके कैसे अप्लाई करेंगे, अप्लाई का प्रोसेस इसके बाद वाले वीडियो में आपको बता दूंगा।